अपना घर, अपना परिवार, अपनी बीवी, अपने बच्चे, सबसे अच्छे, ना के उस कालू कव्वे की तरहां, जो बाहिर तो बहुत हुशी हुशी रहता, हंसता खेलता, गप्पे लगाता, और जैसे ही अपने घर आता, तो सबसे गुसे से बात करता, हर किसी को डानता रहता मेरी पगड़ी कहा है रात को मैंने यही रखी थी किसने उठाई है मेरी पगड़ी इसमें इतना गुसा होने की क्या बात है कालू जी वो सामने ही तो पड़ी है आपकी पगड़ी पिता जी आपकी पगड़ी रात को मैं पहन कर देख रहा था फिर मैंने वहां रख दी इसे बात पर कालू कवा अपने बेटे जग्गू कवे को मारना शुरू कर देता है कितनी बार कहा है मेरी चीजों को ना छेड़ा करो माफ कर दें पिता जी माफ कर दें मैं फिर कभी आप की चीजों को नहीं छेडूंगा अब बस कर जाएं बच्चा है गलती हो गई क्या जान से मार दोगे मेरे बेटे को फिर कालू कवा गुसे में अपनी पगड़ी पहन कर बाहिर चला जाता है मेरे सब दोस्तों के पापा बहुत अच्छे हैं मेरे पापा गंदे हैं गंदे हैं मेरे पापा ऐसे नहीं कहते जगू बेटा आप तो अपने पापा की चीजों को इधर उधर रख देते हो ना पापा तो मारने का कोई ना कोई पहाना ढूनते हैं अगर पगड़ी की बात ना होती तो किसी और बात पर मानना शुरू कर देते मैं नहीं बोलूँगा पापा से आज तो बड़े सुन्दर दिख रहे हो कालू कहीं जा रहे हो मैं घूमने निकला था तुम्हें देखा तो यहां आ गया ये खुश्बू कहां से लिए है बहुत मीठी मीठी सी है ये खुश्बू ये खुश्बू मैंने बदेर से मंगवाई है कबूतर का बेटा कीकी और पतनी लूसी भी वहां आ जाते है पापा ममा मुझे चोकलेट नहीं ले कर दे रही मुझे चोकलेट चाहिए मैं कबसे इसे समझा रही हूँ मेरी तो एक नहीं सुनता है मैं एक लगाऊंगा अगर फिर चोकलेट मांगी तो बच्चा है क्यों डान रहे हैं आप इसे चलो कीकी मैं आपको चोकलेट ले कर देता हूँ कालू अंकल बहुत अच्छे है पिर कालू कीकी को अपने साथ चोकलेट ले कर देने चला जाता है गोरी कवी और कालू का बेटा जगू कवा जब नदी पर पानी पीने जाते हैं तो वहां चिडिया और लूसी का बूतरी भी बैठी हुई थी अरे गोरी जग्गू के तो मुँपर सोजन है किसी ने मारा है क्या इसे चुड़िया बहन क्या बताऊं इसका पापा जैसे ही घर आता है तो गुसे में आ जाता है किसी ना किसी बात पर या तो मुझे से लड़ाई करता है या फिर जग्गू को मारना शुरू कर देता है कालू भीया ऐसे तो नहीं है वो तो हम सबसे बड़ी हंस हंस कर बातें करते हैं और आज ही कीकी चौकलर के लिए जिद कर रहा था तो कालू भीया उसे अपने साथ चौकलर ले कर देने चलेगे सब के लिए पापा अच्छे है परंतू मेरे लिए क्यों नहीं मुझे क्यों इतना मारते रहते हैं चिडिया और लूसी बहन बाहिर के सब ही पक्षी मुझे ऐसा ही कहते है के कालू जैसा तो कोई नहीं परंतू क्या फाइदा ऐसी अच्छाई का जो अपने परिवार के लिए ही ना हो जब कोई बुरा समय आएगा तो अपना परिवार ही संभालेगा उसे मुझे तो लगता है कालू पर किसी ने जादू कर रखा है आप एक बार जाओ तो सही उल्लू सहादू बाबा के पास बस एक बार मेरे कहने पर सच बताऊं तो चुडिया बहन मुझे भी ऐसा ही लगता है कि मेरे पती पर किसी ने जादू कर रखा है मैं आज जगू को घड छोड़ कर उल्लू बाबा जी के पास जाती है कौन सी चाकलेट लोगे किकी छोटी या बड़ी वाली बड़ी वाली बड़ी वाली गोरी भी जगू को घड छोड़ कर उल्लू बाबा जी की तरफ चल देती है दस दाने चावल के लाई हो क्या कवी हाँ लाई हूँ बाबा जी मुझे चुडिया ने सब बताया था ये ले आप चावल के दाने फिर उल्लू सादू बाबा अपनी आँखें बंद कर लेता है और मुँ में कुछ पढ़ने लगता है ये थो जादू है जादू किया हुआ है किसी भक्षी ने तुम्हारे पती पर तुम ये पानी ले जाओ और कालू को पला देना देखना कालू दिनों में ठीक हो जाएगा और फिर वो तुम सब से बहुत प्यार से रहेगा गोरी कवी खुशी खुशी वो पानी लेकर अपने खर चली जाती है गोरी कवी वो पानी कालू को पला देती है कालू जी हमारा जगू अब बड़ा हो गया है आप इसे हर समय डांटा न करें बहुत दूर होता जा रहा है जगू हमसे जगू तो अपने बापा को देखते ही अपनी आँखें बंद कर लेता है और सोने का नाटक करता है मैंने जगू के लिए गरम कपड़े लेने है मुझे कुछ पैसे दें मेरे पास पैसे कहां से आए जब होंगे दे दूँगा आप बाहिर सब पर खर्च करते हो और जब अपने खर की बारी आती है तो आपके पास पैसे खतम हो जाते हैं मुझे से ज़्यादा फजूल बहस करने की जरूरत नहीं है कालू गोरी से ऐसे लड़ा था कि दरवाजे पर दस्तक होती है गोरी बाहिर देखती है बाहिर बुलबुल अपने बेटे के साथ खड़ी थी कालू भेया घर में है जी घर में ही है कालू भेया मुझे एक काम है आप से आओ आओ बुलबुल कैसे आई हो बताओ बताओ क्या काम है मैं अपनी मां के पास जा रही थी मुझे कुछ पैसों की जरूरत है मैं कुछ दिनों तक लुटा दूँगी आपको तो इसमें शर्माने की क्या बात है ये ले आप पैसे और चिंता न करना जब हों तब लुटा देना फिर बुलबुल कालू से कुछ पैसे उधार लेकर चली जाती है अपने पेटे के गरम कपड़ों के लिए आप के पास पैसे नहीं है और बुलबुल को पांच सो उधार देने के लिए है मेरे सब पक्षियों के साथ अच्छे संबंध है और तुम्हें मुझे समझाने की कोई जरूरत नहीं है ज्यादा नहीं तो थोड़ी ही शर्म कर लो क्या बोला मुझे शर्म बता रही हो कालू तो अपनी लाठी उठा लेता है और गोरी की पिटाई शुरू कर देता है जगू कुछ नहीं कर सकता था सिवाए इसके के अपनी माँ को पिटता देखता रहे ऐसे ही समय गुजरता गया और कालू का अपने परिवार से रवेया और भी गलत हो गया था मैं आज दूसरे जंगल जा रहा हूँ मेरे दोस्त की शादी है शाम को देर से घर आउंगा गोरी और उसका बेटा जगू खामोश थे वो कुछ नहीं बोलते रास्ते में जाते हुए कालू को एक चकरसा आता है और वो गिर जाता है पूरे जंगल में कोई भी उसे उठाने वाला ना था जब उसकी पतनी गोरी और बेटे जगू को पता चलता है तो वो दुरूंत वहां आते हैं और कालू को उठा कर घर ले जाते हैं चील डॉक्टर को बुलाया जाता है इसे फालज हुआ है मैंने दवा दे दी है परन्तु अब कालू चल फिर नहीं सकेगा चील वहां से चली जाती है कालू बात करना चाहता था परन्तु उसकी जबान हिल नहीं रही थी वो बात तक नहीं कर पा रहा था बासे यही जीवन है कालू जी अब बलाओ अपने दोस्तों को और जाने वालों को नहीं आया ना कोई भी आज आयेगा भी नहीं क्योंके अब तुमसे गंदी बू आएगी क्योंके तुम खुद से वाशरूम भी नहीं कर पाओगे मैं अपने पापा को वाशरूम ले जाऊंगा मैं ख्यार रखूंगा अपने पापा का अब ये आपके आंसू तो बात कर रहे हैं परंतू कितना ही अच्छा था जब आप ठीक थे आप भी हमसे कोई बोल खुशी का बोल ले थे कालू के आंसू वो सब कह रहे थे जो कालू ना कह सकता था परंतू अब कालू कुछ नहीं कर सकता था क्यूंके वो तो एक जिन्दा लाश था प्यारे दोस्तों अपने घर परिवार से प्यार करो उन्हें खुशियां दो क्यूंके गया समय हाथ नहीं आता और समय के जाने का पता ही नहीं चलता आपका धन्यवार इस नदी से मैं पानी पियोंगी या तुम तो फिर मैं पानी पी लेता हूँ और तुम कहीं और से जाकर पी लो गंदी आँखों वाले बुड़े कबूतर तुम जानते नहीं मैं कौन हूँ तुम कालू चोर की पतनी हो और कौन हो कालू को छोड़ो मेरे पूरे साथ भाई है और मैं अपने भाईों की अकलोती बहन हूँ सीधे से यहां से भाग अगर ना गे तो अपने भाई बलाकर ऐसी पटाई करवाऊंगी कि उम्र भर याद रखोगे ये नदी सब की सांजी है मैं तो पानी इसी नदी से पियूँगा मैं डरने वाला नहीं गोरी कवी जब से उस जंगल में आई थी वो हर पक्षी से लड़ाई करती है कभी किसी बात पर और कभी किसी बात पर और हर किसी को अपने साथ भाईों का नाम लेकर डराती थी आज शाम से पहले पहले मैं तुम्हें मजा चखाऊंगी और तुम्हें लग बता जाएगा कि तुमने किस से पंगा लिया है फिर गोरी कवी अपने भाईों को बुलाने चले जाती है कभूतर भी नदी से पानी पीकर अपने घर चला जाता है शाम से पहले पहले ही गोरी अपने भायों को बुला लाती है जो आते ही कबूतर का घर तोड़ देते हैं और कबूतर को मार मार कर बेहोश कर देते हैं बस करो अब बस करो मेरे शियर भायो अब ये कबूतर हमेशा याद रखेगा अगर कोई भी हमारी गोरी बेहन को तंग करे तो संदेश भेज देना ऐसे ही पिटाई करेंगे हम उसकी रात को चिडिया कबूतर को अपने घर ले जाती है तुम्हें पता तो है कबूतर भेया वो कितनी बुरी है फिर भी आपने गोरी से लड़ाई क्यों की मैंने कब लड़ाई की वो मुझे नदी से पानी पीने से रोक रही थी तुम ही बताओ चिडिया बेहन अगर हम उस नदी से पानी नहीं पिएंगे तो कहां से पिएंगे जब से मैं तुम्हें बेहा कर लाया हूँ रोज तुम्हारी किसी ना किसी पक्षी से लड़ाई रहती है एक तुम ही अच्छी हो क्या बाकी सब पक्षी ही बुरे है तुम्हें गबराने की कोई जरूरत नहीं है मेरे भाई हैना मेरी जगा लड़ने के लिए इतना जुलम अच्छा नहीं ऐसा नहो कि तुम्हें इसकी सजा मिले चुप कर जा ओय कालू जी अगर मुझे गुसा आ गया तो अभी अपने भाईयों को बुला कर तुम हारी भी पिटाई करवा दूगी गोरी के भाईयों से तो कालू भी बहुत डरता था इसलिए वो चुप हो जाता है अभी दो ही दिन गुजरे थे के बेचारी चिडिया गोरी के काबुआ जाती है चिडिया ये दाना ले लो और अपना फल मुझे दे दो गोरी बहन ची ऐसा मजाक ना करें मैं ये फल बहुत दूर से अपने बेटी के लिए लेकर आई हूँ अगर आपको फल खाना है तो जंगल के उस पाट जाकर ले आए मुझे रास्ता बता रही हो चोटी जडिया अपनी शकल देखी है जैसी तुम हो वैसा ही तुम्हारा बेटा भी होगा लाओ ये फल मुझे दो गोरी बेहंजी आप मुझे कुछ भी कहलें परंतू मेरे बेटे के बारे में कोई ऐसी वैसी बात ना करें क्यों ना करों अगर मैं करों तो तुम मेरा क्या कर लोगी मैं अपने बेटे के लिए कुछ भी कर सकती हूँ गोरी चिडिया से फल छीनने की कोशिश करती है परन्तु चिडिया अपना फल लेकर वहां से भाग जाती है शाम होने दो, मैं देखती हूँ तुम्हे छोटी चिडिया मैं जा रही हूँ अपने भायों को बुलाने गोरी की ये बात सुनकर चड़िया तो और भी तेज भागती है वो घर जाकर फल अपने बेटे को देती है कुकु बेटा जल्दी से ये फल खा लें हमें तोते के पास जाना है ममा क्या हुआ आप घबराई हुई क्यों है वो गोरी कवी ने अपने भाईयों को बुला लिया है बस आप जल्दी से फल खाएं भाई भाई आज उस चोटी सी चड़िया ने मेरी इतनी बेज़ती की के मैं बता नहीं सकती तुम्हें उस चॡ़िया की इतनी हिमत के वो हमारी बहन गोरी से पंगा ले चलो भाईयों चलो बहन का बदला ले तोते भाईया मैं तो अपना फल लेकर आ रही थी और उसने ऐसे ही लड़ाई बना ली मुझसे वो अब जरूर अपने भाईयों को बुलाने गी होगी आप अब अपने घर में ना जाना आप यहीं चुप जाओ मैं कबोतर को साथ ले जा कर देखता हूँ तोते भाईया मेरी किसमत ही खराब थी अगर मुझे पता होता कि वो डायन रास्ते में बैठी हुई है तो मैं दूसरी दिशा से चली जाती गोरी के भाई चिडिया के घर जाते हैं परन्तू चिडिया तो वहाँ नहीं थी डर गई डर गई लग रहा है मेरे भाईयों से डर कर फाग गई गहीं अब हम जाते हैं गोरी बेहन जब चिडिया नजर आए तो तुरूंत हमें बता देना और हम आकर उसकी खूब पिटाई करेंगे यार तो ते वो गोरी के भाई चिडिया को पूरे जंगल में ढूंड रहे थे क्या आज चिडिया से लड़ाई हुई है गोरी की कबोतर चिडिया मेरे घर में छुपी बैटी है गोरी चिडिया का फाल छीन रही थी बस इसे बात पर लड़ाई हो गई अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो गोरी हम सब को जंगल से निकाल देगी उस दिन उसके भायों ने मेरी पिटाई की मैं चुप रहा परन्तु अब मुझे कुछ ना कुछ करना ही होगा उस गोरी की बच्ची का मेरे पास एक उपाए है बताओ बताओ तोते यार क्या उपाए है जिससे हम उस गोरी के भायों का बंदो बस्त कर सकें फिट तोता कबूतर के कान में कोई बात बताता है तोता और कबूतर चील के पास जाते है चील दी मैंने आपके लिए मीठा अमरूतों वाला हलवा बनाया है मैं वो आपके लिए यहां लाना चाहता हूँ बहुत अच्छा तोते मुझे भी फलों वाला हलवा बहुत पसंद है तो फिर जल्दी से जाओ और ले आओ चील दी वो गोरी कवी बहुत शेतान है मुझे डर है कि कहीं वो रास्ते में मुझे से फलों का हलवा न चीन ले अगर वो कवी हलवा चीनने आए तो तुम उसे मेरा बता देना फिर वो आप से हलवा नहीं चीनेगी यह सब तोता और कबूतर गोरी कवी को मारने के लिए जाल बचा रहे थे और वो वापिस जाते हैं चुड़िया बेहन बन गया हलवा हाँ हाँ मैंने हलवा बना लिया है और आज गोरी पिटेगी और बहुत ज़्यादा पिटेगी कबूतर और तोता वो हलवा लेकर गोरी के घर के पास से गुजरते हैं और गोरी उनहें रोक लेती है कोई चील से कम हूँ लाओ ये हलवा मुझे देदो नहीं नहीं हम ये हलवा आपको नहीं देंगे मेरे भाईयों की पिटाई भूलके कबूतर समझाओ अपने दोस्त तोते को ऐसा कहते हुए गोरी तोते से हलवा चीन लेती है कबूतर और तोता तो यही चाहते थे फिर वो च चील के पास चाते हैं और चील को बताते हैं चील दी हमने आपका नाम लिया तो वो गोरी बोली कि मैं नहीं टरती चील से और उसने वो सवादिष्ट हलवा हम से चीन लिया जो हम आपके लिए ला रहे थे उसकी इतनी हिम्मत मैं अभी देखती हूं उस गवार कवी को फिर चील बहुत गुसे में गोरी के पास चाती है गोरी बैठी फलों का हलवा खा रही थी ये क्या खा रही हो अंदी हो दिख नहीं रहा मैं फलों का हलवा खा रही हूं ये हलवा तो तोता मेरे लिए बना कर लाया था और मैंने चीन लिया क्योंके सब डरते हैं मेरे साथ भाई ऐसा कहते हुए चील गोरी कवी को मारना शुरू करती है और मार मार कर उसे जान से ही मार देती है और गोरी अपने बुरे कामों की सजा पाती है प्यारे दोस्तों इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि जालिम अपने अन्जाम को जरूर पहुंचता है